हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का डिजिटल जर्नी सपोर्ट के एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आपने एडसेंस के लिए काफ़ी समय से अप्लाई किया हुआ है, आपके ब्लॉग या Website पे एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिल रहा है और आप एडसेंस के अल्टरनेटिव तलाश कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। पहली चीज़ मैं आपको बता दूं कि एडसेंस के अलावा किसी और मोनेटाइजेशन नेटवर्क को मैं आपको बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि एडसेंस जैसी इनकम और एडसेंस जैसी ईजी टू यूज़ इंटरफेस आपको किसी और मोनेटाइजेशन नेटवर्क, किसी और प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलने वाली है। साथ ही अगर आप चाहते हैं कि एडसेंस का ही अप्रूवल आप अपने ब्लॉग या Website पे लें, तो उसके लिए हमने ऑलरेडी वीडियोस बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पे जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। एडसेंस टिप्स एंड ट्रिक्स का एक प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, जिसमें हमने तीन वीडियोस बनाई हुई है कि आपको एडसेंस अकाउंट किस तरीके से क्रिएट करनी है, एडसेंस के लिए अप्लाई किस तरीके से करनी है, कौन-कौन से बेसिक क्राइटेरिया है जिनके ऊपर एडसेंस का अप्रूवल मिलता है। साथ ही अगर आपको लो वैल्यू कंटेंट की प्रॉब्लम आती है, इश्यू आती है, तो किस तरीके से आप लो वैल्यू कंटेंट की इश्यू को रिजॉल्व कर सकते हैं। तो उन वीडियोज़ को देख के आप प्रॉपरली उसे फॉलो कीजिए, बिल्कुल आसानी से आपको एडसेंस का अप्रूवल मिल जाएगा। साथ ही एडसेंस के टर्म्स एंड कंडीशन को रेगुलर फॉलो करते रहिए। साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक करके ऑल के ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिएगा। लेकिन अगर आप एडसेंस के अल्टरनेटिव को भी तलाश कर रहे हैं कि हम अल्टरनेटिव को भी अपने ब्लॉग या Website पे ट्राई करें कि किस तरीके से उस पर अर्निंग हो रही है, तो बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हैं। आज मैं आपको सिक्स adsense alternatives के बारे में बताऊंगा, जिन एड नेटवर्क को आप अपने ब्लॉग या Website पे यूज़ कर सकते हैं। नंबर सिक्स पे हमने रखा है रेवेन्यू हिट को। आप रेवेन्यू हिट को अपने ब्लॉग या Website पे यूज़ कर सकते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी क्राइटेरिया नहीं है। अगर आपके ब्लॉग या Website पे 200-400 भी ट्रैफिक आते हैं तो ईजिली आप इसका अप्रूवल ले सकते हैं और एक से दो घंटे के अंदर आपको रेवेन्यू हिट की अप्रूवल मिल जाती है। साथ ही आपको इसमें हाई अर्निंग भी मिल जाती है। इसके अगर पार्टनर्स की बात करें तो इसमें propeller ads, click ad you और भी बहुत सारे एड नेटवर्क एक साथ जुड़ के इसमें काम करते हैं और रेवेन्यू हिट के माध्यम से आपको मोनेटाइजेशन का ऑप्शन देते हैं। साथ ही इसके अर्निंग को आप थर्टी डे पे विड्रॉल कर सकते हैं। पेपाल के लिए ट्वेंटी डॉलर का थ्रेशोल्ड है और अगर वायर ट्रांसफ़र से अपनी पेमेंट को लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पाँच सौ डॉलर का मिनिमम थ्रेशोल्ड रीच करना होगा, उसके बाद ही आपका पेमेंट आपको रिलीज़ होगा। इसके बाद नंबर फाइव पे आ जाता है स्कीम लिंक्स। स्कीम लिंक स्पेशली उन लोगों के लिए है जो ई कॉमर्स से रिलेटेड कंटेंट लिखते हैं, एफिलिएट मार्केटिंग से रिलेटेड कंटेंट लिखते हैं या किसी प्रोडक्ट की टेक्नोलॉजी की रिव्यू करते हैं, उन लोगों के लिए स्पेशली ये नेटवर्क है। ये तबूला की एक कंपनी है, पहले ये स्कीम लिंक अलग था लेकिन अब तबूला ने इसे एक्वायर कर लिया है, तो ये और भी स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बन चुकी है। तबूला का भी फीड इसमें आपको मिल जाता है। तबूला के बारे में अगर आपको नहीं पता तो तबूला एक फेमस एडवर्टाइजिंग नेटवर्क है। आपको जितने भी बड़े ब्रांड्स मिल जाएंगे जैसे कि न्यूज़ चैनल्स, उनके Website पे तबूला के फीड आप देख सकते हैं। वहाँ तबूला का एड्स लगा हुआ होता है और तबूला के ज़रिए वो लोग लाखों रुपए महीने का अर्न करते हैं। तो अगर आप एफिलिएट से रिलेटेड या प्रोडक्ट रिव्यू से रिलेटेड कंटेंट लिखते हैं अपने ब्लॉग पोस्ट पे तो आप स्कीम लिंक ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इसके बाद हमने रखा है एड कैश को। एड कैश को भी आप ट्राई कर सकते हैं और इसका मोनेटाइजेशन ईजिली अपने Website के ऊपर ले सकते हैं और अपने ट्रैफिक को मोनेटाइज कर सकते हैं। इस एड नेटवर्क पे आपको वैरायटी ऑफ एड्स फॉर्मेट मिल जाते हैं जिनका यूज़ आप कर सकते हैं अपनी ब्लॉग या Website पे और ईजिली आप अच्छी खासी इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। इसके बाद नंबर थ्री पे आ जाता है एड एस्टेरा। एड एस्टेरा को भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसको भी अप्लाई करने के लिए आपको कोई मैक्सिमम या मिनिमम क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करनी होगी। लो ट्रैफिक है तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं और इसका अप्रूवल आप 10 मिनट से लेकर के आधे घंटे के अंदर ले सकते हैं। और इसमें भी आपको वैरायटी ऑफ एड्स फॉर्मेट मिल जाते हैं जिनका यूज़ आप अपने ब्लॉग या Website के लिए कर सकते हैं। साथ ही इसमें आप अपनी सोशल ट्रैफिक को भी अपार्ट फ्रॉम अपने ब्लॉग या Website के यूज़ कर सकते हैं मोनेटाइजेशन करने के लिए और अपने Facebook या Instagram के ट्रैफिक को भी आप मोनेटाइज कर सकते हैं। अगर आपको डिटेल में इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो आप नीचे हमें comment करके बताइए। एड एस्टेरा के ऊपर मैं एक कंप्लीट वीडियो बना के आपको दे दूंगा कि एड एस्टेरा को आपको सोशल लिंक मोनेटाइज करने के लिए किस तरीके से यूज़ करना है। साथ ही आप यूआरएल शॉर्टनर या डोमेन पार्किंग के ज़रिए भी आप यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। आप यहाँ पे एड्स फॉर्मेट चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से एड्स फॉर्मेट आपको इसमें मिलने वाले हैं। थर्टी डेज पेमेंट साइकिल इसका भी है और इसका मिनिमम थ्रेशोल्ड आपको हंड्रेड डॉलर है। हंड्रेड डॉलर हो जाने पे आप पेपाल या वायर ट्रांसफ़र के ज़रिए आप अपनी पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं। उसके बाद नंबर टू पे हमने रखा है इन्फोलिंक्स को। इन्फोलिंक के बारे में अगर आपको नहीं पता तो इन्फोलिंक भी एक पॉपुलर एड नेटवर्क कंपनी है जिसके माध्यम से आप अपने ब्लॉग या Website को ईजिली मोनेटाइज कर सकते हैं और उसके माध्यम से अर्निंग कर सकते हैं। इसके अप्लाई करने के लिए भी आपको कोई मिनिमम या मैक्सिमम क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करनी होगी। लो ट्रैफिक है तो भी आप अपने ब्लॉग या Website को मोनेटाइज कर सकते हैं, लेकिन इसमें अप्रूवल मिलने में आपको थोड़ा टाइम लग सकता है। दो से चार दिन का आपको वक्त लगेगा आपको इसके अप्रूवल या इसके डिनाई होने में, क्योंकि इसका अपडेट आपको दो से चार दिन के बाद ही आता है। और नंबर वन पे हमने रखा है मीडिया डॉट नेट को। मीडिया डॉट नेट के बारे में तो आपको पता ही है कि मीडिया डॉट नेट माइक्रोसॉफ्ट की, बिंग याहू की कंबाइन एक एड नेटवर्क कंपनी है। इस एड नेटवर्क का आप यूज़ कर सकते हैं। एडसेंस के बाद सेकंड नंबर पे मीडिया डॉट नेट ही है, जिससे आप अपने ब्लॉग या Website को मोनेटाइज करके उससे अच्छी खासी इनकम जनरेट कर सकते हैं।
इसके भी अप्लाई करने का कोई मिनिमम या मैक्सिमम क्राइटेरिया नहीं है। लो ट्रैफिक है तो भी आप अपने ब्लॉग या Website का मोनेटाइजेशन इनेबल करवा सकते हैं और ईजिली इसका अप्रूवल अपनी Website के ऊपर ले सकते हैं। इसमें भी आपको हंड्रेड डॉलर मिनिमम थ्रेशोल्ड है, जिसमें आपको पायनियर के माध्यम से आपको पेमेंट रिलीज़ किया जाएगा। नेट थर्टी डेज़ पे आपको पेमेंट रिलीज़ कर दिया जाता है। मैं मीडिया डॉट नेट को यूज़ करता हूं। अगर आपको मीडिया डॉट नेट पे भी एक प्रॉपर वीडियो चाहिए कि मीडिया डॉट नेट किस तरीके से काम करता है, इसमें क्या अर्निंग होती है, किस टाइप के Website या ब्लॉग को मीडिया डॉट नेट सपोर्ट करता है, कौन सी ट्रैफिक को मीडिया डॉट नेट सपोर्ट करता है और किस तरीके से हम अपने अर्निंग को मैक्सिमाइज कर सकते हैं मीडिया डॉट नेट का यूज़ करके, तो आप नीचे हमें comment करके बताइए। मैं इसके ऊपर प्रॉपर एक वीडियो बना के आपको समझाऊंगा, सिखाऊंगा कि मीडिया डॉट नेट को आपको किस तरीके से यूज़ करनी है। तो आई होप कि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी ये समझने में कि अगर आपको एडसेंस का अप्रूवल नहीं मिलता है तो आप कौन-कौन से मोनेटाइजेशन नेटवर्क का यूज़ कर सकते हैं एडसेंस के अल्टरनेटिव में। वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।